सिवी दुशन्त शिट्रालजी पूर्व वक्ताओं ने अपने अपने शेत्र की बात रखी तो एक चीज जरूर आज देखने को मिली कि सबने बारा पन्नों की बात करी और बारा पन्नों में जो अर्याना की सबसे बड़ी एहमियत है स्पोर्ट्स उसके उपर किसी भी एक साथी में तरचानी थे और अर्याना वो प्रदेश है जो एक तिहाई पदकों को लाने का काम चाए उलम्पिक्स हो चाए कॉन्वेल्थ हो चाए इसन गेम्स हो उसके अंदर करता है तो मैं तो चाहूंगा कि माम हीम ने भी इसको टच किया है मर इसके अंदर हमारी सरकार मिलकर ये परियास करें कि हमारा कोई भी खिलाडी जो उलम्पिक्स के अंदर पार्टिस्पेट कर रहा है सरकार के और से जो कोई भी अफसर मिलेगा आने वाड़े बविश्य के अंदर हमारे पास संदीप शिंग जी है, पूर अलम्पियन भी है, मेडलिस्ट भी है चाहिए हम मिलकर चाहिए हमारे युवा चलंजी होगे, अमित होगे, वरुन होगे ये युवा साथी मिलकर उन प्लेयर्ट की किस तरीके से टेकनिकल, किस तरीके से और हल्प हम करता है इनके उपर इनके सुझाब भी आने जुरूरी थे, और उमीद करते हैं कि उन खिलाडियों को जो अरियाना प्रदेश का नेतर्तव करेंगे अरियाना प्रदेश की तरफ से इस देश का नेतर्तव करेंगे, हम अपनी तरफ से पूरा सयोग भी दे पाए कि आने वाड़े उलिम्पिक्स के अंदर, मेडल टेली में जहां भी हम एक तिहाई थे, वहां मादे में अपने प्रदेश का नेतर्तव पोचाने का काम करें मैं जब हमारे गुप्ता जी मुबाइल लेकर खड़े हुए और अपने अभिवाशन के उपर चर्चा कर रहे थे तो बड़े साथी सामने वाले बेंच से खड़े होकर बोले कि मुबाइल अलाउड नी है, मुबाइल अलाउड नी है अच्छी ऐसी चीज थी प्रशनकाल के अंदर हम प्रशन डालते थे, तो वो सब डिजिटलाइज हो, कोई भी सांसद आखरी के साल में हाथ के पेपर पर लिखके कोश्चन नी देता था, सब ऑन लाइन डले लगे, तो यह पर्था आप इस चेयर पे बैठे हैं, एक जुम् के पास स्टैब्स हैं, बड़े-बड़े मुबाइल हैं, उसके अंदर ये चीज दिखा सकते हैं, तो मुझे लगता है कि गुपता जी का हमें प्रेज करना थी है कि इनने पर्था शुरू करेगी दिजिटलाइजिशन के माध्यम से अपने अभिवाशन को रखने का काव कर कई साथियों ने ये कहा कि वारते जनता पार्टी और जन्नेक जनता पार्टी के इस गठवंदन की जो बाते हैं, उसके अभिवाशन में देखने को नहीं हुआ, अभी ये गठवंदन सरकार बढ़े जुमा जुमा आठ दिन नौ दिन हुए हैं, और इसके अंदर हमारा प् होंगे, पचास किलमेटर के रेडियस के अंदर होंगे, मगर उसके प्रतिये कहते हैं कि दोनों की तरफ से क्या कतल होगा, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि आज सदन के अंदर भी, हमारे कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जो दोनों पार्टियों का है, प्रफेसर साब आज अंसाब ने बड़ी अच्छी तरीके से गिनवाई भी 420 गोशनाय है, मैं आपके साथ साथ जा करूँ कि लगवग हमारी जो गोशनाय है और भारते जनता पार्टियों गोशनाय है, बहतर ऐसी गोशनाय है, जिसके अंदर कोई ज्यादा अंतर नहीं है, थोड़ा आज विश्वास रखिएगा, कि आज कमिटी भी बनाएंगे और उसके उपर कौमन मिनमम प्रोग्राम को मजबूती से आगे ले जाने का काम भी करेंगे, और एक कदम विश्वास के साथ हमारे साथी कुल्दी बस जी कह रहे थे कि आप युवाओ के लिए लड़ते थे, य मैं आपको आज इस सदन पे मुख्यमंतरी के तौर पर इश्वास के साथ कह सकता हूं कि 55% हर्याना प्रदेश के रोजगार में इस्सेदारी हर्यानवों की लाने का आपका प्रयास अगले सेशन में बिल के तौर पर हमारी सक्कार का है, जहां बात आती है फार्मर की, बहु कर ये फैसला लिया था, कि एक एक दाना परदेश हो, अगर कोई साथी कहता है कि हमारे महाँ पर आज भी परदेश में बिकत है, तो हमें इंफॉर्म कराई है, हम एक सक्किन में अपनी बात रख लूँ, मैंने आपको नहीं टोका, जहां परदेश की बात है, हम एक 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 मैं आपको समझना पड़ेगा कि हमारे पिछले साल की जो परदेश थी, वो 55 लाख मेट्रिक टन थी, इस साल वो 60 लाख मेट्रिक टन से जादा होगी, उसका एक कारण है कि दूसरे परदेशों का भी धान हमारे परदेश में है, एक और चीज जो समझने की देखने की है, व मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, आज इस सदन के बाद, सरकार के और से हम गारेक्शन भी जरूर देंगे, कि इंस्पेक्शन करी जाए प्रतियक उसकी, जिसके पास अगर बिल फसल का कटावा है, और उसके गोदाउन में वो फसल नहीं पड़ी, बहुत से आप जिसस साथी भी उसके अंदर हमारे विरुद बोलेंगे, कि आपने तो इसको मार दिया, मारने की बात नहीं है, जब हमारे किसान का दाना परचेज नहीं होगा, और कोई बिल कटवा कर, क्योंकि पहले प्रता रही है, आज मेंबर ऑफ पारलेमेंट भी मैंने कई बार तो मैं तो चाहूंगा विपक्स में बैठे एक एक साथी से, कि आप बताइए कि कौन सी मंडी के अंदर आज के दिन धान पड़ी है, और किस गोदावन के अंदर धान नहीं पहुचा, उसकी पूरी तौर पर आम इंक्वाईरी भी कराने का काम करेंगे, यहां बात फार्मर की आई है, बिलकुल प्रदान मत्री का एक विजन रहा है कि 20-22 तक फार्मर की इंकम को डबल करना है, मगर सारे साथी खड़े होकर कहते हैं कैसे करोगे, नहीं तो कहते हैं तो आप लोग भी सुझाव दो, हमारे डीवी कंपोजर पर 20 रुपे की बोतल पर इतना बड़ा आपकी और से जरूर सुझाव आने जी है कि फार्मर को क्या चीज़ दी जाए, आज पाइलर्स की जरूर्स है, पाइलर्स का मैंने, दुशन जी, सदन का समय तीच मिनट के लिए और बना जाता है, पाइलर्स की जाबात आती है, सरकार की और से पाइलर्स हर डिस्टिक में दिये गए है, मैंने आज सुबह खुद डिस्टिक अग्रिकल्चर प्लान मंगा कर उसको स्टेडी किया, मर एरानी होगी आपको कि अधिक्तम डिस्टिक ऐसे हैं जहां पर पाइलर्स के लिए, लोगों की सब्सीडी लेने के लिए, अप्लिकेशन ही नहीं उपलब तो मैं आपको प्रेरित करता हो, आपकी कॉंसिच्वइंसी के अंदर, डिस्टिक अग्रिकल्चर प्लान की एक कॉपी ले पड़े, उसमें देखे की रोटावेटर पर कितनों पर सपसीडी है, ट्रैक्र पर कितनों पर सब्सीडी है, उनको उठाए, उनको इंपलिमेंट कराइए, आप भी सरकार का हिस्सा है जब एक विदायक सारे चुनकर आते हैं जब इपक्ष में बैठा हो सत्ता में बैठा हो उसको ये चीज़ ध्यान में रखनी पड़ेगी कि हम मिलकर कैसे आगे बढ़ाएंगे पानी की समस्या के ओपर बहुत बड़ा विश्य उठागी कि आज पानी कहिंदार्ख जोन में आ रहा है प्रयास सरकार का रहा है मामाहीम ने भी उसके अंदर आपको अब इपने खिवाशम में ने कहा किี่ रेनुका डैम हो कसाओ डैम हो लखवाड़ डैम हो के इंदर सरकार के और से भी दो प्रोजेक्स पर अपने अप्रूवल आगे हैं तीसरे के उपर क्योंकि वहाँ है इन्वार्मेंट क्लीरेंस बहुत ज्यादा चाहिए तो अभी पेंडिंग पड़ा है पर हमारा प्रयास रहेगा कि इन तीनों डैम की डवलप्मेंट का भी काम जल से जल शुरू हो जिसे पाड़ी की समस्षा को दूर किया जाए और उसके साथ साथ चैसतलु जमना लिख हो हासी भुताना हो हमारी प्रयाइटी रहेगी की इन प्रोजेक्स को भी जो चार-चार दसकों से पेंडिंग पड़े है सब जूडियस से सुप्रीम कोट के जहां यूथ और इंप्लोईमेंट की बात है हमारी सरकार का प्रयास है कि जहां 75% रोजगार के अंदर इस्सेदारी अज्याना के युवाओं की हम देने का काम करेंगे वहीं मैं चाहूंगा कि जो जो जैसे प्रोफेसर साब कह रहे थे कि बेरी का गल्स कॉलेज दो बार उड़ा साथ की तेंजिओर में थी और एक बार मनोरलाल जी की तेंजिओर में थी और चौथी टर्म है जब ये घोशना पूरी नहीं हो रही और मेरे को लगता उससे पुराणी पुराणी मांद आपने उस ताइम भी एरनिं कोमेंटरी करी थी शिटिंग के भी बे एडि मिस्टेटिव अप्रोवल भी आई, फाइनन्सियल अप्रोवल भी आई, मेरे कम से कम भी 22 प्रोजेक्ट ऐसे हैं, जिब फाइनन्सियल अप्रोवल थी, जिनका कॉंट्रेक्टर भी, मतलब कॉंट्रेक्ट भी वो तुक था और पिछले 5 शाल वो शुरू भी नहीं तो हमारे उनके ये सब कहकर सरकार के अब इस हिस्से के अंदर आपकी भी इस्सेदारी रहे कि वो बहुत लंबे समय से परेंडिंग प्रोजेक्ट है। मेरे को लगता है हम मिलकर पूरा करा पाएंगे। जहां पौवर्टी एरिडिक्शन की बात ही। सरकार ने अपना सपना आगे रख लिया कि किस तरीके से चाहे वो गरीब को मकान दिलाने की बात ही। चाहे उसको मिवस्ता पुचाने की बात ही। मैं हेल्थ फैसलिटीज की बात थी। हमारे कॉंग्रेस के साथ ही कह रहे थे ऑस्पिटल के अंदर मैं चाहूंगा मेरे को मौका मिला कि आगे उस हॉस्पिटल में विजिट करने का। तो चाहूंगा एक पर आप पंच्पुला का पानिपत के हॉस्पिटल देखकर आए। महां PPB model के अंदर जिस तरीके से कैथलाइब चल रही है। बहुत से ऐसे साथियों में जिनको यह नहीं पता कि आज 18,000 रुपे के अंद सरकार को चाने का काम करते हैं तो आपको विश्वास दिलाता हूँ अगर आप हमें अपने अपने डिस्टिक एड़कॉर्टर्स में जगे उपलब्द करा कर देने का काम करेंगे तो क्यों नहीं हमारी सरकार का प्रयास रहेगा कि PPB model के अंदर हर जगे कैथलाइब्स खुल बॉर्डर पे खड़ा हर दस्वा जवान हमारे प्रदेश का है बहुत बड़ी सधारी मिलिटरी पेरे मिलिटरी में हमारे प्रदेश की है ये विश्वास मैं उनको दिलाता हूँ कि हम मिलकर काम करेंगे जो मिलिटरी के साथियों को सुविधाय बनती है आज पेरा मिलिटरी के बहुत से ऐसे साथी है कि उनसे वंचित रहते हैं हमारा प्रयास रहेगा कि पांच साल के अंदर मिलकर हम उनको भी वो सुविधाय प्रदेश की और सोपलत प्राने का काम करें और मैं उमीद करूँगा प्रदेश की उन्नती और प्रगति क्योंकि अगर हम इतियास उठाकर देखे तो 1966 से सरकारे बहुत रही है विधान सबाए के लीडर बहुत रहे कहीं सौट टम रहे कहीं लॉंग टम रहे स्टेबलेटी रही अन्स्टेबलेटी रही मगर ये परयास रहा सबका कि अर्याना और हम इस उमीद के साथ आज इस गठवंदन में खड़े हैं कि अर्याना को स्टेबल और प्रोग्रेसिव गवर्मेंट दी जाए जिससे अर्याना प्रदेश उन्नक्ति और प्रगति के पत्स पर चले दुबारा आपने मुझे बोलने का मौका दिया बहुत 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